Lalu Yadav की होली जेल में ही मनेगी। जी हाँ, हम ऐसा इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि आज झारखंड हाईकोर्ट में Lalu Yadav की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई, जिसमें जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत ने लोअर कोर्ट से कई सारे रिकॉर्ड्स मांगने का निर्देश दिया है। साथ ही साथ सीबीआई को भी कहा है कि अगर जमानत याचिका से जुड़े हुए जवाब उन्हें देने हैं तो वो भी आप कोर्ट में जमा कर सकते हैं। अगली सुनवाई 1 अप्रैल को होने वाली है, यानी कि Lalu Yadav इस बार होली का त्योहार जेल के अंदर ही मनाने वाले हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी जमानत याचिका पर सुनवाई हो चुकी है, लेकिन कुछ दस्तावेजों में त्रुटियों के कारण ये सुनवाई नहीं हो पाई थी। अदालत ने कहा था कि फिर से इन दस्तावेजों को जमा करें। ये सुनवाई 4 मार्च को हुई थी। उसके बाद फिर से जमानत याचिका दाखिल की गई है और आज कोर्ट ने जमानत याचिका पर कहा कि अब ये याचिका 1 अप्रैल को इस पर सुनवाई होगी। यानी कि साफ है कि Lalu Yadav अब पर्व त्योहार में जेल से बाहर नहीं आएंगे, बल्कि उनकी होली जेल के ही अंदर मनने वाली है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव के वकील देवऋषि मंडल की माने तो लालू प्रसाद यादव अपनी आधी सजा जेल में गुजार चुके हैं। इसके अलावा वो इस समय बढ़ती उम्र के कारण 17 प्रकार की बीमारियों से जूझ रहे हैं, इसीलिए वह अदालत से लालू प्रसाद यादव को जमानत देने की गुहार लगा रहे थे। न्यायालय के फैसले पर परिवार से लेकर के समर्थकों तक की निगाहें थी। सबको इंतजार था कि लालू प्रसाद यादव इस बार होली में अपने घर पर परिवार के साथ इस त्योहार को मनाएंगे, लेकिन अब उन्हें मायूसी हाथ लगी है। आपको बता दें कि डोरंडा कोषागार से एक सौ उनतालीस करोड़ की अवैध निकासी हुई थी। लंबे समय तक इस मामले की सीबीआई की विशेष अदालत में सुनवाई चली। फिर 14 फरवरी को अदालत ने इस मामले में Lalu Yadav को दोषी ठहराया। Lalu Yadav को 5 साल की सजा और 60 लाख रुपए अर्थदंड देने की सजा सुनाई। Lalu Yadav समेत कुल 40 अभियुक्त इस मामले में दोषी ठहराए गए थे। बता दें कि Lalu Yadav को चाईबासा कोषागार से अवैध निकासी के 2 मामलों में जमानत मिल चुकी है। इसी तरह देवघर और दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में भी जमानत मिल चुकी है। बता दें कि लालू प्रसाद यादव के वकील देवऋषि मंडल ने कहा कि लालू प्रसाद यादव कई तरह की बीमारियों से जूझ रहे हैं। 14 तरह की बीमारियां हैं उन्हें, उन्हें उम्र के इस पड़ाव में आकर के वो कोर्ट नहीं आ सकते, उन्हें जमानत देनी चाहिए। लेकिन अभी कोर्ट ने इस मामले पर कुछ नहीं कहा है। अगली सुनवाई 1 अप्रैल को होगी। बता दें कि Lalu Yadav के समर्थक इस बात की उम्मीद लगा रहे थे कि लालू प्रसाद यादव अपने घर आएंगे और परिवार के साथ होली का त्योहार मनाएंगे, लेकिन अब उन समर्थकों को मायूसी मिली है, उनके परिवार को भी मायूसी हाथ मिली है, क्योंकि लालू प्रसाद यादव होली उनकी जेल में ही मनने वाली है। अब इस कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई 1 अप्रैल को तय की है और अब 1 अप्रैल को तय होगा कि Lalu Yadav को जमानत मिलती है या फिर नहीं। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।